नमस्कार दोस्तों, welcome the back back the welcome. तो स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू हमारे ब्लॉग्स में। नया ब्लॉग्स बन रहा है। तो आज मेरे को Home Quarantine हुए फोर्टीनथ डे है, चौदहवा ये दिन है और चौदह दिनों की कहानी आज मैंने चौदह दिनों में बहुत कुछ किया। तो मैं बताऊंगा इन चौदह दिनों में क्या क्या हुआ मेरे साथ, क्या क्या मैंने किया अपने टाइम पास के लिए। और आज ये जो लास्ट दिन है ये बहुत भारी पड़ रहा है क्योंकि आज का दिन ही नहीं कट रहा है। सबसे ज़्यादा जो दिन काटने के लिए जो मैंने टाइम पास के लिए चीज़ रखी थी वो था मेरा पानी का चारना। मेरे को पानी डालना था, लेकिन बारिश की वजह से सारा प्लान फेल हो गया क्योंकि लगभग सुबह से मौसम ख़राब है, बीच में बूंदाबांदी हो रही है। अभी थोड़ा बूंदाबांदी रुकी है, मतलब बारिश इतनी तेज़ भी नहीं हो रही है कि काम चल जाए। और ये देखिए, ये पाइप में किस तरह से पानी है, बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं। अगर मैं एक बहुत ही महंगा वाला फ़ोटोग्राफ़र होता तो इस इन फ़ोटो को मैं बहुत अच्छी अच्छी तरीके से दिखाता और आप उसको पसंद भी करते हैं, लेकिन मैं बहुत ही सस्ता फ़ोटोग्राफ़र हूँ। देखिए मैं बताता हूँ, ये इस जगह पे मेरे को पानी डालना था। आज पूरे दिन का टाइम पास था। इधर पानी डाल के जो मेरे को करना था इधर है, और एक खेत उधर है घर के पीछे साइड में, तो वहाँ पे मेरे को पानी डालना था। देखिए ये मैंने बाड़ कर रखी है, आपको जैसे मैंने दिखाया था पहले ब्लॉग्स में कि मैंने बाड़ कर रखी है, इसके इधर कोई नहीं आ सकता, इसके उधर हम जा नहीं सकते। तो इसके इधर जिस साइड में हूँ इस साइड हमारा है पूरा। तो देखिए मैंने यहाँ पे ये देखिए तोरी के जो बीज बोए थे, तो ये हम पाँच छः बोए थे, तो अभी तीन निकल के आ चुके हैं। बाकी इस साइड में मैंने छीमी बोई है, छीमी को राजमा कहते हैं। तो बहुत कम लोगों को पता होगा कि राजमा बहुत प्रकार की होती है गांव में। वो देखिए हमारे भाई जी अभी नींद ढंग से खुली नहीं है शायद उनकी। तो ये नारंगी का पेड़, इसमें मेरे को पानी डालना था। बाकी इसके बगल में आलू बोए थे मैंने पहले दिन आके, तो इतने बड़े हो चुके हैं। इधर भी छीमी बोई है। ये हमारा नाशपाती का पेड़ काफ़ी अच्छा खिल रहा है मेरे पानी डालने के बाद, क्योंकि इधर ये नीचे वाले घर में दादाजी है नहीं तो इधर कोई ध्यान नहीं देता। बाकी इधर भी हमने छीमी उमी बोई है और ककड़ी बोलते हैं। ये एक ये निकल रखा है, ये भी तोरी का है या ककड़ी का है कुछ पता नहीं है। ये हमारा नींबू का पेड़, बहुत सारे नींबू, इतना छोटा सा पेड़ है लेकिन नींबू बहुत आए हैं इस पर, हाइब्रिड टाइप का है। ये देखिए माल्टे का पेड़ है, इस पर भी छोटे छोटे माल्टे लगे हुए हैं। आने वाले टाइम में बहुत सारे माल्टे देने वाला है। इसके नीचे छीमी का बेल लगेगी, बहुत सारी छीमी।
देखिए, आज ये टाइम पास था, पर बारिश ने पूरा टाइम पास ख़राब कर दिया है। देखिए, एक परिवार और है, Home Quarantine हो रखा है यहाँ नीचे। और आकृति मेरी भतीजी, बड़े भाई की लड़की। बाकी देखिए, जो कोहरा लगा है पल्ली चाल में, बारिश के आने के बाद अभी शायद मौसम आप देखेंगे ऊपर ऐसा हो रखा है तो दोबारा भी बारिश आ सकती है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि इस पर ही रुक जाए। तो यहाँ पे हमारा जो गांव है वो चार हिस्सों में डिवाइड है। पहला हिस्सा तो जहाँ मैं हूँ, तो यहाँ सब लोग जोशी कास्ट के लोग हैं। वैसे देखा जाए तो आठ नौ परिवार हैं। एक देखिए यहाँ पर एक परिवार इधर साइड में भी दिख नहीं रहे, उनके खेत दिख रहे हैं दूर आपको। उसके नीचे है मैं क्योंकि ऊपर जा नहीं सकता, मैं आपको दिखाता ज़रूर। लेकिन वो देखिए उनका खाली एक दीवार और खिड़की दिख रही है दूर पे बस। तो उधर भी तीन चार परिवार हैं। और बाकी दूसरा तीसरा पार्ट ये है, यहाँ भी चार पांच परिवार हैं। और चौथा पार्ट ये है, यहाँ भी कम से कम दस से बारह परिवार हैं। तो चार हिस्सों में डिवाइड है गांव, अलग अलग जो अलग अलग कास्ट के लोग रहते हैं यहाँ। लेकिन एकता में हमारा गांव बहुत भरपूर है। कुछ भी काम होता है, कोई भी पंचायती काम करना हो, दोस्ती निभानी हो, रिश्तेदारी निभानी हो, किसी का कोई इवेंट्स होते हैं, कोई द्वादश हो जाता है, बरसी होती है, तो उसमें भी बहुत अच्छे से हम सब लोग आपस में मिलके बहुत अच्छा सपोर्ट करते हैं एक दूसरे को। तो एकता के मामले में मुझे गांव अच्छा लगता है। देखिए कोहरा जो धीरे धीरे आ रहा है नीचे, तो मैं एक महंगा फ़ोटोग्राफर होता जैसा कि मैं आपको बता ही रहा हूँ, तो मैं बहुत अच्छी अच्छी आपको फ़ोटो दिखाता, लेकिन मैं हूँ एक सस्ता फ़ोटोग्राफ़र, तो आपको इतनी बढ़िया मैं दिखा नहीं पाऊँगा। बाकी देखिए यहाँ पे मीठे करेले कहते हैं इसको, मीठे करेले का बेल। ये सब मैंने आने के बाद बोया था, सब हो चुका है यहाँ पर। इसको हम पापड़ कहते हैं। इसके नीचे अरबी होती है, अरबी आप जानते ही होंगे अरबी। पहली वीडियो मैंने दिखाया था यहाँ पे बहुत सारा पुदीना था, लेकिन मैंने सब काट दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा फैल चुका था और वो सूख रहा था, तो रिन्यू करने की ज़रूरत थी इसको, तो मैंने सब काट दिया है। होप आठ से दस दिन में ये दोबारा हो जाएगा। ये मिर्च पहले से ही घर वालों ने बो रखी थी, वो टमाटर का पेड़। देखिए ये इस पर मैंने चीड़ का डंडा या जो चीड़ की जो शाखा है इसलिए लगा रखी है क्योंकि ये पेड़ इस तरफ को रास्ते की तरफ झुक रहा था, तो मैंने उस तरफ कर दिया। ज़्यादा नहीं, एक डेढ़ महीना और रहेगा ऐसे तो उस तरफ हो जाएगा।
तो ये मिर्च देखिए काफ़ी बड़ी हो चुकी है, घर वाले काफ़ी खुश हैं, मिर्च बड़ी बड़ी कर दी मैंने। ये तो घर वालों ने ही बोया था। तोरी की बेल, ये मैंने डंडा लगा दिया उस पर। यहाँ पे लौकी, वो भी देखेंगे आप अगर उधर तो वो भी लौकी, ये सब मैंने बोया। देखिए चौदह दिन में इतनी कठोर परिश्रम के बाद इतना सारा रिजल्ट मिला है। यहाँ पे मैंने थोड़ा लेट कर दिया, ये बहुत सारे केले हैं यहाँ पे, केले के पेड़ हैं। तो यहाँ पे मैंने खीरा मतलब ककड़ी बोया है और मूली भी बो दी है साथ में। तो ये थोड़ा मैंने लेट कर दिया, तो कुछ पाँच छः दिन पहले बोता तो हो जाता, लेकिन ये मैंने आठवें नौवें दिन में बोया, तो अभी तीन चार दिन हुए तो अभी होगा नहीं। देखिए सेब का पेड़ देखिए कितना खिलखिला रहा है, रोज़ पानी मिला है इसको, तो आज भी पानी, इधर पूरा पानी डालने का विचार था मेरा आज, लेकिन जैसा कि आपको पता ही है बारिश ने सब ख़राब कर दिया है। आप सोच रहे होंगे यार ये क्या छोटे छोटे, ये क्या चीज़ है यार, ये क्या जम रखा है। आपने देखा है क्यारी का शेप में आ रखा है ये। आपको बता दूँ ये और भी जम रहे हैं, ये देखिए। और ये जो जम चुके हैं ये है मूली, ये मिक्स है। इसमें कुछ पहाड़ी मूला कहते हैं जिन्हें, जो कि बहुत गोल आकार में होते हैं, वो भी हैं। और जो शहर की लंबी मूलियाँ होती हैं वो भी हैं। दोनों मैंने, दोनों का बीज मेरे से मिक्स हो गया था गलती से, तो मैंने दोनों को मिक्स करके बो दिया है। तो बाद में जब खुदाई होगी तब पता चलेगा कौन सा देसी है कौन सा घर का है। बाकी देखिए इस पेड़ की कुछ खास बातें हैं। ये पेड़ काफ़ी नारंगी देने वाला है इस बार, इस पर बहुत सारे नारंगी लगे हैं। मैं आपको, आप अगर देख पाएंगे तो कैसे देख पाएंगे, ये देखिए, ये जो ये है, ऐसे इसमें बहुत सारे लगे हैं छोटे छोटे। अब आप देखेंगे तो मन मदहोश हो जाएगा आपका। ये ये छोटा, मतलब एक दिन के लिए यहाँ पानी चाटने के लिए पूरा टाइम पास था। एक और छोटा पेड़ है यहाँ पे, और इसके पीछे आड़ू का पेड़ है, और ये भी नारंगी का ही पेड़ है। बेसिकली ज़्यादातर नारंगी और माल्टे के पेड़ ज़्यादा मैंने लगा रखे हैं, क्योंकि बाकी चीज़ें तो मिल जाती हैं शहरों में, सेब, केला, अनार। जो नहीं मिलता है वो होता है नारंगी और माल्टे जो गांव के होते हैं। नारंगी एक तरह से संतरा ही होता है, लेकिन संतरा नारंगी में बहुत अंतर होता है। नारंगी थोड़ा छोटा होता है शेप में और उसका हल्का टेस्ट अलग होता है, संतरे का टेस्ट हल्का सा अलग होता है। और एक शहरों में किन्नू भी मिलता है, वो आपको पता ही होगा, किन्नू और संतरे का अंतर। बेसिकली नारंगी सबसे छोटा होता है इनमें, ज़्यादा बड़ा नहीं होता, लेकिन टेस्ट में बहुत अंतर होता है। जैसे किन्नू और संतरे के टेस्ट में अलग अलग अंतर होता है, जो लोग पहचान पाते होंगे। बाकी नहीं तो कई लोग तो किन्नू को संतरा भी कह देते हैं, इसमें कुछ दो राय वाली बात नहीं है। तो यार भाई लोग, हो गया है वीडियो बहुत बड़ा। मैं आपको नेचर दिखाना चाहता था कि कितना बढ़िया हमारा नेचर हो रखा है। वो देखिए, हमारे चाचा जी मुझे देख रहे हैं बहुत देर से कि ये कर क्या रहा है चाय पीते पीते। और पूछ भी नहीं रहे हैं चाचा जी कि चाय पी जाओ करके। तो ऐसा होता ही है कि आप वीडियो बना रहे हो और बहुत लोग आपको देखते हैं। अच्छा है, कुछ सीखने को मिलेगा उन्हें भी और मुझे भी। तो भाई लोग, वीडियो हो गई है बहुत लंबी तो अब ऐसा करते हैं, वीडियो को फुल स्टॉप देते हैं, क्योंकि हल्की हल्की बारिश भी आ ही रही है, फ़ोन भी भीग ही रहा है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, शेयर करें प्रकृति प्रेमियों के साथ इस वीडियो को। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबा दें। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक अपना व अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।